नमस्कार दोस्तों, मेरे इस YouTube मंच पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ Zhiyun Smooth Q3 gimbal की unboxing. दोस्तों, ये मैंने Zhiyun का smooth Q3 gimbal Tata Cliq app से मंगाया था। उसमें मुझे दोस्तों पोस्ट पे क्रेडिट कार्ड से सात सौ रुपये का डिस्काउंट मिलने के बाद ये मुझे मात्र छियासठ सौ रुपये में पड़ गया है। तो दोस्तों, अब हम इसकी unboxing करेंगे और देखेंगे कि हमें छियासठ सौ रुपये में क्या क्या मिलता है। चलिए दोस्तों, unboxing शुरू करते हैं। दोस्तों, पहले मैंने DJI का ओस्मो मोबाइल थ्री का ऑर्डर किया था। क्योंकि दोस्तों DJI के service centre भारत में नहीं है, इस वजह से मैंने Zhiyun Smooth Q3 order किया, क्योंकि दोस्तों इसका service centre भारत में है और इसको लेने के बाद आपको इसको रजिस्टर भी कराना पड़ेगा Zhiyun की साइट पर और इसकी वारंटी भी आपको चेक करनी है। इसलिए आपको इसका सीरियल नंबर Zhiyun की साइट पर डालकर चेक कर सकते हैं। दोस्तों, unboxing हो चुकी है और हमारा gimbal हमारे सामने आ चुका है। इसके ऊपर इन्होंने पन्नी से रैप किया हुआ है, जो बबल बबल वाली पन्नी होती है ना, उससे। इसके ऊपर दोस्तों इन्होंने प्लास्टिक की पन्नी चढ़ाई हुई है। अब हम इस प्लास्टिक की पन्नी को चक्कू के माध्यम से काट लेंगे और इसको दोस्तों हम खोल लेंगे। यह हमने चारों तरफ से देख लिया है। डब्बा तो दोस्तों इसका ठीक है, लेकिन दोस्तों जो इसकी एक्सटर्नल पैकिंग थी वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब क्वालिटी की पैकिंग थी। मैंने ये 18 तारीख को ऑर्डर किया था और ये मुझे आज 22 तारीख को मिला है। इसको बेंगलुरु से भेजा गया था और ये डिलीवरी डिलीवरी कंपनी के थ्रू आया था। दोस्तों, पैकिंग तो इसकी बहुत ख़राब थी और इसकी सील भी टूटी हुई है। वैसे ये पन्नी से कवर था, लेकिन डब्बे के ऊपर कोई सील नहीं है। अब हम डब्बा इसका खोल कर देखेंगे कि इस डब्बे के अंदर हमें क्या मिलता है। दोस्तों, ये जो मैंने मंगाया था ये कॉम्बो ऑफर नहीं था, इसमें हमें इसका कोई बॉक्स नहीं मिला है, केवल हमें gimbal मिला है, ट्राइपॉड स्टैंड मिला है और इसका चार्जिंग के लिए जो केबल होता है टाइप सी वो मिला है। ये इसमें आप देख सकते हैं, बॉक्स में हमें क्लियर दिख रहे हैं सामान। आप अच्छे से देख पाएँ इसके लिए मैंने इसको जूम कर दिया है। देख सकते हैं इसमें gimbal रखा हुआ है, टाइप सी चार्जिंग का केबल रखा हुआ है और ट्राइपॉड स्टैंड रखा हुआ है जो gimbal का स्टैंड है। दोस्तों, इसका जो बॉक्स है, बॉक्स को आप एज ए कैरी बॉक्स इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम अपने ट्राइपॉड स्टैंड को बाहर निकाल लेते हैं। दोस्तों, इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही है और इसके ऊपर जो थ्रेड है वो 1.4, वन बाई फोर इंच का माउंट थ्रेड है, तो जो कि मोनोपोड के लिए बहुत ही ज़्यादा सही है, क्योंकि जो मोनोपोड का जो बेस में जो थ्रेड आता है वो वन बाई फोर इंच का ही आता है और इसमें वन बाई फोर इंच का थ्रेड दिया गया है। ये बहुत ही अच्छी बात है। अब दोस्तों, ट्राइपॉड के बाद हम इसकी जो चार्जिंग केबल है उसको निकाल लेते हैं। और दोस्तों चार्जिंग केबल के ऊपर भी इन्होंने ज़्यूम की ब्रांडिंग दी है और जो ट्राइपॉड का स्टैंड था उसमें भी ज़्यूम की ब्रांडिंग थी। ये आप देख सकते हैं, ये हार्डली हाफ मीटर की केबल है और इसमें ज़्यूम की ब्रांडिंग आप देख सकते हैं। तो ये ज़्यूम का ओरिजिनल चार्जर है, चार्जिंग केबल है। अब ये दोस्तों हमारा gimbal निकल गया है। ये जितना भी सामान है दोस्तों, ये किसी भी कवरिंग के साथ नहीं आता है, किसी भी प्लास्टिक पैकिंग के साथ नहीं आता है। और ये हमने अपना gimbal भी निकाल लिया है। दोस्तों gimbal हाथ में लेने पर बहुत ही ज़्यादा प्राइम लुक दे रहा है, बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम क्वालिटी का gimbal ये लग रहा है। इसके पीछे की तरफ एक छोटी सी पन्नी चिपकी हुई है और इसके अंदर ये, इसमें कोई कीड़ा करकट ना आ जाए इसके लिए जो छोटा सा ये था मेरी बेटी ने निकाल लिया था, ये पाउच होता है, ये इसके अंदर पड़ा था। पन्नी पता नहीं क्यों थी, या तो दोस्तों इसको पहले भी खोला गया है या जो भी है दोस्तों, मेरे को तो दोस्तों ऐसे ही लग रहा है क्योंकि जिस कंडीशन में ये रखा हुआ है, क्योंकि जितनी भी नई चीज़ें होती हैं वो सब प्लास्टिक की प्लास्टिक की रैपिंग के साथ आती हैं। इसमें प्लास्टिक की रैपिंग नहीं है, तो ये शायद पहले कहीं डिलीवर हुआ हो और उसने वापस कर दिया हो, तो इन्होंने डब्बे के ऊपर प्लास्टिक की सीट लगा के मुझे ये भेज दिया है। बाकी दोस्तों हम देखेंगे गारंटी में हमारा प्रोडक्ट, क्योंकि दोस्तों मैंने इसकी वारंटी चेक कर ली है। अगर आप उसका भी वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगा कि हम किस प्रकार इसकी वारंटी के लिए रजिस्टर कर सकते हैं। दोस्तों आपको इसको पक्का करना है और वारंटी को भी आपको पक्का चेक कर लेना है। तो ओवरऑल दोस्तों इस gimbal को मैंने बहुत ही ज़्यादा सर्च करके यूट्यूब पर ख़रीदा है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा मुझे ये gimbal लगा। अब दोस्तों इसकी अमेज़न और फ्लिपकार्ट की रेटिंग पे मत जाइएगा, क्योंकि दोस्तों वो लोग रेटिंग इसलिए देते हैं क्योंकि वो लोग यूज़ तो कर नहीं पाते हैं। अब दोस्तों मैंने इसका डब्बा निकाल लिया है। डब्बे के नीचे आप दोस्तों देख सकते हैं इसका यूज़र गाइड किस प्रकार हमको हमने उसको यूज़ करना है वो शायद दिया हुआ गया होगा। तो दोस्तों हम निकाल लेते हैं बाहर और देख लेते हैं इसके अंदर क्या चीज़ है। हाँ दोस्तों इसके अंदर दो डायरी दी गई हैं। एक में तो दोस्तों इसमें वार्निंग्स दी गई हैं कि किन किन चीज़ों से बचाना है, और इसमें दोस्तों एक क्विक गाइड दी गई है कैसे इसको इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों केवल ये दो इसके अंदर मुझे कार्ड देखने के लिए मिले हैं। इसके अलावा मुझे किसी भी तरह का कोई भी सर्विस कार्ड, वारंटी कार्ड या किसी भी तरह का कोई भी कार्ड देखने के लिए नहीं मिला है। और दोस्तों जो इसका बिल था वो दोस्तों अलग से आया था एक, जो इसका पैकेट था, जिस डब्बे में आया था, उसमें इसका बिल पड़ा हुआ था। तो अब मैं आपको इसका इसका बिल भी दिखा देता हूँ। वैसे तो दोस्तों, बिल के ऊपर इसमें चौहत्तर सौ पचास रुपये लिखा गया है, लेकिन दोस्तों, चूँकि मुझे पोस्ट पे का ऑफ़र चल रहा था, पोस्ट पे क्रेडिट कार्ड का, उससे मुझे दोस्तों दस परसेंट का इसमें ऑफ़ मिल गया था। तो मुझे इसमें आलमोस्ट सात सौ सत्तर रुपये का डिस्काउंट मिला। डिस्काउंट मिलने के बाद ये मुझे मात्र छियासठ सौ रुपये का पड़ गया था। तो दोस्तों, आप भी इसको tata cliq से ख़रीद सकते हैं, इसमें अभी भी डिस्काउंट चल रहा है और इसके लिए आपको पोस्ट पे का क्रेडिट कार्ड बनवाना है, जिसके लिए केवल आपको पैन कार्ड और आधार कार्ड की ज़रूरत है। अगर आपका क्रेडिट स्कोर अच्छा है तो आपका पोस्ट पे का क्रेडिट कार्ड बन जाएगा और आप इस क्रेडिट कार्ड के माध्यम से दस परसेंट का tata cliq पर ऑफ़र का लाभ ले सकते हैं और आप इसको छियासठ सौ रुपये में मंगा सकते हैं।